नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे रिसेंटली aiff के प्रेसिडेंट kalyan chaubey ने यहाँ पे isl में रेलीगेशन के रिगार्डिंग एक स्टेटमेंट दिया था कि एट द मोमेंट ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपका जो isl एंड आई लीग का गैप है वो काफ़ी बड़ा है, तो जब तक वो यहाँ पे क्लोज डाउन नहीं होता तब तक ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इसको यहाँ पे aiff के जो एक्सको मेंबर है या फिर isl क्लब्स, एफएसडीएल एंड यहाँ पे आई लीग के क्लब्स ने वेल रिसीव स्टेटमेंट को नहीं किया है, क्योंकि अननेसेसरी स्टेटमेंट बेसिकली उनका कहना है, क्योंकि अभी तक आपने ना तो कोई एफएसडीएल से इसके रिगार्डिंग बात की है, ना तो isl क्लब्स को इससे इसके रिगार्डिंग बात हुई है, ना तो एक एक्सको मेंबर से भी बात नहीं हुई और यहाँ पे आई लीग क्लब से भी यहाँ पे बात नहीं हुई है। तो किसी के साथ बात किए बिना आपने मतलब क्या बोलते कि इस तरह का स्टेटमेंट देना ज़रूरी नहीं था। और दूसरी चीज़ हमें यहाँ पे याद रखनी पड़ेगी कि आपने 2019 में एएफसी के साथ यहाँ पे एक रोड मैप साइन किया है, जिसके चलते आपने 2022-23 सीजन में प्रमोशन स्टार्ट कर दिया था। तो अब अगर आप मान लीजिए कि नेक्स्ट सीजन से रेलीगेशन स्टार्ट नहीं करते तो उनके रेपरकशन क्या होते वो देखना रहेगा, क्योंकि एएफसी ने उस टाइम पे बोला था कि अगर आप ये रोड मैप फॉलो करते हो तभी जाके हम आपको जो एएफसी स्पोर्ट मिल रहा है वो यहाँ पे अलाउ करेंगे। सो ये सारी चीज़ें अभी अनसर्टेन है, उसमें आपका इस तरह से स्टेटमेंट देना आई थिंक कहीं ना कहीं वो यहाँ पे बैड लाइट यहाँ पे क्या बोलते हैं कि थ्रो करता है। एंड uh, दूसरी चीज़ यहाँ पे कि uh, kalyan chaubey ने ये अब बोला है ज़रूर है कि भाई अब हम मीटिंग जब इसकी होगी रिगार्डिंग दिस रेलीगेशन तब जाके हम यहाँ पे फाइनल डिसीजन लेंगे। तो भाई पहले ये स्टेटमेंट देने की आपको ज़रूरत नहीं थी। आई थिंक uh, जब मीटिंग होने ही वाली है तो उसमें ही यहाँ पे जब कंक्लूजन आता उसके बाद ही बताना चाहिए था, क्योंकि इससे एक यहाँ पे क्या बोलते हैं कि काफ़ी ज़्यादा एक अनरेस्ट यहाँ पे क्लब में और कन्फ्यूजन बना रहता है, तो आई थिंक वो नहीं होना चाहिए। एंड एएफसी का भी क्या डिसीजन आने वाला है वो अभी किसी को पता नहीं है। सो सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर आउट होगी तभी पता चलेगा। दूसरी साइड यहाँ पे जो aiff की अंडर 20 नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप चल रही है, तो उसमें भाई प्लेयर ऑफ द मैच को यहाँ पे प्राइज मनी दिया जा रहा है one thousand rupees. <laughs> So this is Indian football for you, one thousand rupees for under 20 AIFF tournament, मतलब नेशनल लेवल के टूर्नामेंट के लिए अगर ये प्राइज मनी है एंड आप यहाँ पे बुक्स एंड uh, क्या बोलते हैं न्यूज़पेपर के लिए हर दिन के टू थाउजेंड फोर हंड्रेड यहाँ पे uh, क्या बोलते हैं कि खर्चा कर रहे हो। So that is AIFF's incompetency आप आपको देखने को मिल रही है। And this is the biggest issue कि यहाँ पे जो आपकी प्रायोरिटीज़ है वो कम्प्लीटली यहाँ पे डिफरेंट है। एंड uh, एक चीज़ सबसे ज़्यादा जो दिक्कत वाली ये है कि नो डाउट पैसे indianfootball में कम है या फिर आपका जो भी बजट है, बट उसको आप बेस्ट तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हो, and that is the biggest drawback. And दूसरा सबसे बड़ा कि लीडरशिप की कंप्लीट यहाँ पे आप देखिए कि कमी देखने को मिलती है, क्योंकि देखिए प्रेसिडेंट अपने हिसाब से स्टेटमेंट देते रहते हैं, पीछे देखते नहीं कि भाई ये क्या इंप्लीमेंट होगा नहीं होगा, वो उसको कुछ पता नहीं। aiff एक्सको मेंबर को भी पता नहीं होता, एफएसडीएल अपने हिसाब से काम कर रहा है, सारे को एक एक आप जो के साथ में लेके चलने का काम aiff का है। FSDL, ISL clubs, I League clubs, exco member सबको लेके चलोगे आप तब जाके यहाँ पे कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल पाएंगे। But at the moment that is not looking the case, so that is the biggest drawback of AIFF at the moment.
नेक्स्ट अब बात करते हैं गाइस, हम सबको पता है कि आई लीग में नेक्स्ट सीजन एक नया क्लब आने वाला है vels fc. तो उन्होंने यहाँ पे भाई Spanish star and Atletico Bilbao's former player यहाँ पे गैस को टकेरो को यहाँ पे as a brand ambassador appoint किया है। Not only that, यहाँ पे वो जो इस जून 2024 से Vels international school for football excellence उनको भी स्टार्ट कर रहे हैं, यानी कि बेसिकली एक एकेडमी स्टार्ट कर रहे हैं। उसके लिए भी उन्होंने यहाँ पे under ten to under twenty category में जो ये पूरा प्रोजेक्ट है उसको यहाँ पे ये जो स्पेनिश स्ट्राइकर है वो यहाँ पे लीड करेंगे। And that's a good thing to see कि यहाँ पे not only focus किया जा रहा है कि भाई सिर्फ आई लीग में टीम उतार देनी है, यहाँ पे नीचे भी उनका एक पूरा प्रॉपर प्लान है। And Vels FC is a very financially you can say कि स्ट्रॉन्ग ग्रुप, जिस तरह से श्रीनिधि डेक्कन है उसी तरह से वेल्स यूनिवर्सिटीज़ भी चेन्नई में काफ़ी एक बड़ा ग्रुप है। तो I think उस सेंस में I think this is going to be a really exciting club and एक स्टेबल स्टेबिलिटी आपको डेफिनेटली यहाँ पे फाइनेंशियली देखने को मिलेगी। दूसरा, उन्होंने यहाँ पे पूमा को भाई नेक्स्ट सीजन जो आई लीग में उनकी टीम उतारने वाले है उसके लिए यहाँ पे क्या बोलते हैं कि किट स्पॉन्सर के तौर पे लाए हैं। So that's also a good deal. हमने देखा है कि भाई आपकी नेशनल टीम को भाई परफॉर्मेंस जैसे स्पॉन्सर मिल रहे हैं, बट यहाँ पे Vels FC brings Puma, so that's a good thing to see. And I think I am really excited to see Vels FC next season. I think इस तरह के जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग एंड एक प्रॉपर यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सिस्टम वाले क्लब्स हमें ज़रूरी है। जैसे देखिए श्रीनिधि डेक्कन के पास एक पूरा स्ट्रक्चर है, यहाँ पे vels fc के पास भी एक स्ट्रक्चर होने वाला है, उनके पास भी ग्राउंड और सारी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। So I think it is a really exciting project. Let's see किस तरह से यहाँ पे टर्न आउट होता है। नेक्स्ट एक और बात करते हैं, यहाँ पे भी बेंगलुरु का एक और नया क्लब आ रहा है, जी गाइस एम्पायर एफसी, जो कि यहाँ पे बेंगलुरु में एक बड़ा ग्रुप है, रेस्टोरेंट एंड होटल का एम्पायर ग्रुप। वो यहाँ पे नेक्स्ट सीजन से यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं। यहाँ पे मई में ही जो बी डी एफ ए का जो सी डिवीजन है वहाँ से अपनी टीम को उतारेंगे एंड धीरे धीरे फिर आगे बढ़ते हुए यहाँ पे वो डेफिनेटली चाहेंगे कि एक टाइम पे वो I S L I league में भी यहाँ पे खेले। सो बेंगलुरु में जिस तरह से भी यहाँ पे फुटबॉल का ग्रो हो रहा है, जिस तरह से आप देखिए कि कॉर्पोरेट्स यहाँ पे सामने आ रहे हैं, और आप देखिए कर्नाटका का परफॉर्मेंस अभी नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप में देख लीजिए, संतोष ट्रॉफी में देख लीजिए, या फिर ओवरऑल आप, आप देख लीजिए तो Bengaluru is making a very good progress in in the football direction and वहाँ पे पूरा स्ट्रक्चर भी है। आप देखिए कि जिस तरह से यहाँ पे ए बी सी डिवीजन भी आपको देखने को मिलते हैं। So let's see Empire FC किस तरह से यहाँ पे सी डिवीजन में परफॉर्मेंस देती है। मई में स्टार्ट होने जा रहा है एंड उसके बाद यहाँ पे धीरे धीरे उनका किस तरह से प्लान रहता है वो I think एक देखना इंटरेस्टिंग सा रहेगा। अब बात करते हैं गाइस isl प्लेऑफ के बारे में। तो भाई कल हमें Odisha FC versus Kerala Blaster का एक धमाकेदार मुकाबला देखने को मिला जो कि एक्स्ट्रा टाइम तक गया। Kerala Blasters के लिए डेफिनेटली it's disappointing result कि आपका भाई सीजन यहाँ पे टू वन की एक वेरी गुड फाइट देने के बाद यहाँ पे फिनिश हुआ। पर्टिकुलरली जिस तरह से सेकंड हाफ में उन्होंने चांसेस बनाए एंड उसको फिनिश ना करना, I think that is the biggest disappointment for the Kerala Blaster. And Ivan Vukomanovic ने भी बोला कि this is the one this is the most difficult season for him as a as a football coach. So काफ़ी सारी इंजरीज के चलते यहाँ पे सीजन में here and there हुआ एंड एट the end यहाँ पे इस मैच में काफ़ी अच्छी स्पिरिटेड परफॉर्मेंस देने के बाद आप जब इस तरह से हारते हो definitely it will be disappointed. Odisha FC ने I think स्टार्ट उतना अच्छा I would not से कि किया था। फर्स्ट हाफ में वो आई थिंक एक जो क्या बोलते हैं कि इजाक वाला चांस था वो बेहतरीन चांस था। सेकंड हाफ में यहाँ पे वन नील से डाउन थे, बट उसके बाद जैसे यहाँ पे डिएगो मोरिसो को लाए एंड जिस तरह से रोहित कृष्णा की performance I, that's a brilliant to see and one one का इक्वलाइजर डाला एंड uh, फिर इंजरी टाइम में आप सॉरी एक्स्ट्रा टाइम में आप देखिए जिस तरह से रोहित कृष्णा का फिर, फिर से बेहतरीन क्रॉस एंड आई थिंक इजाक का बेहतरीन गोल एंड टू वन की क्रूशल विक्ट्री उन्होंने हासिल की है। Ahmed Jahouh was absolutely top notch I think जो उसके नो लुक पासिस थे and I think I think incredible to see. So Odisha FC Sergio Lobera goes into the semifinal and now they will face Mohun Bagan Super Giant. तो भाई जो AFC Cup की राइवलरी है वो आई थिंक एक नया यहाँ पे मोड लेने वाली है एंड टू लाख सेमीफाइनल में I think Odisha FC versus Mohun Bagan will be really really exciting to see. Kerala Blaster के लिए यहाँ पे डिसअपॉइंटिंग सीजन यहाँ पे खत्म हुआ है। uh, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे उनके लिए अब नेक्स्ट सीजन डिसीजन के लिए यहाँ पे ऑन द टेबल है for the clubs management perspective कि क्या ivan vukomanovic के साथ ही यहाँ पे कंटिन्यू किया जाए, क्योंकि तीन सीजन ऑलरेडी हो चुके हैं एंड अभी तक आपकी जो एक वो ट्रॉफी की तलाश है वो यहाँ पे पिछले दस सालों से यहाँ पे चल रही है एंड वो यहाँ पे अभी तक खत्म नहीं हो पाई है। दूसरा यहाँ पे उनके जो एक आध दो की प्लेयर है उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का भी डिस्कशन चल रहा है। तो there is a lot of things जो यहाँ पे at the moment Kerala Blaster को नेक्स्ट सीजन के लिए सॉर्ट आउट करनी है। लेट्स सी यहाँ पे किस तरह से उनकी प्लानिंग रहती है, वो देखना इंटरेस्टिंग सा हो जाएगा। अब बात करते हैं भाई आज के दूसरे प्लेऑफ के बारे में जो कि है भाई FC Goa versus Chennaiyin FC, जो कि पहले भी काफी बार I think five times they face each other in the playoff, but it's a Manolo Marquez versus Owen Coyle. I think that is the more interesting, uh, you can say, or fascinating thing in this uh, playoff कि दो well experienced ISL coaches and जिस तरह से ओवन कोयल ने यहाँ पे अपनी टीम को कमबैक करवाया है एंड उन्होंने बोला कि प्रेशर fc goa के ऊपर होगा एंड अगर हमने मोहन बगान को यहाँ पे सोल्ट लेक में हराया है तो हम किसी भी टीम को यहाँ पे हरा सकते हैं, उनका ऐसा कहना है। And last match no doubt FC Goa से हारे, बट आई थिंक वहाँ पे रोटेशन भी उन्होंने किया था क्योंकि इस मैच के लिए वो यहाँ पे फुल्ली फिट प्लेयर चाहते थे। तो आई थिंक राफेल क्रिवेलारो, कोनार कोनार शिल्ड, रहीम अली, ये सारे यहाँ पे की प्लेयर होने वाले हैं फ्रंट लाइन में। सो इंटरेस्टिंग बैटल यहाँ पे डेफिनेटली चेन्नई पुट ऑफ करने वाली है। fc goa की बात करें, they are coming up with a very good form. I think Noah Sadaoui, Carlos Martinez, Borja Herrera, Brandon Fernandes, everyone is firing, so that's the biggest positive. Backline भी यहाँ पे सेटल डाउन हो चुकी है एंड मनोल मार्केस ने भी सेम चीज बोला कि अगर हमारा जो गेम प्लान है और हमारी जो टेक्टिक्स है, अगर हमारे प्लेयर उनको सही तरीके से एग्जीक्यूट करते हैं then comfortably we will win, otherwise it will be difficult. So Fatorda में खेला जाने वाला है, no doubt FC Goa home पे खेल रहा है, but I don't think so कि एटमोस्फियर वाइज उतना कोई यहाँ पे ज़्यादा उनको एडवांटेज मिलने वाला है। So I am expecting a equal fight and my prediction for this match is two two on the you can say कि extra time and then penalty shootout. So that will be my prediction. Let me know guys आपका क्या prediction है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football, don't forget to like, share, subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।